हेलो भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम बात करने वाले हैं आज के दिन के पहले टी टेन मैच के बारे में, जो कि खेला जाएगा फाल्को और बांग्लादेश किंग्स के बीच में, मतलब FAL और BAK के बीच में यह मैच खेला जाएगा। और टाइमिंग की बात करें तो दोस्तों ये मैच एक बजे स्टार्ट होगा आज। और वेदर की बात करें तो रेन के कोई चांसेस यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेंगे। वेन्यू रहेगा मोंटजुइक ओलंपिक ग्राउंड बार्सिलोना का। और पिच रिपोर्ट आप देख सकते हैं, आर्टिफिशियल विकेट है तो कोई चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेगा। और यहाँ पे वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो टोटल मैच यहाँ पे चार खेले गए हैं, जिसमें बैटिंग फर्स्ट ने दो जीता है और बॉलिंग फर्स्ट ने भी दो यहाँ पे विन किया है। बात करें एवरेज स्कोर बैटिंग फर्स्ट की तो सौ से 120 के बीच में आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए बात करते हैं यहाँ से FAL मतलब फाल्को के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो दोस्तों यहाँ से ओपन करेंगे आदिल सरवर इजाज अहमद के साथ। देख सकते हैं आदिल सरवर का उनचास मैच में एक हज़ार बत्तीस रन, सत्ताईस का एवरेज, पंद्रह विकेट, उन्नीस ओवर डाल के। उसके बाद इजाज अहमद टी टेन के अट्ठाईस मैच में तीन सौ छः रन, पंद्रह का एवरेज, सात विकेट है, आठ ओवर डाल के। आदिल आदिल सरवार ना दोस्तों बहुत अच्छा बैटिंग कर लेता है और अच्छा प्लेयर है। इजाज अहमद वहीं पे थोड़ा सा आ, अच्छा खासा करते हुए ना भी दिखे, लेकिन आदिल सरवार बहुत अच्छा बैटिंग कर सकता है। उसके बाद दोस्तों आएंगे यहाँ से दिलवार हुसैन। देख सकते हैं टी टेन के दो मैच खेला है इस बंदे ने और पैंतालीस रन है, बाईस का एवरेज है और चौबीस चा, चार विकेट इनके नाम है, चार चार ओवर डाल के। और बॉलिंग बहुत अच्छी कराता है और बैटिंग से भी बहुत अच्छा कर सकता है। आज के आज के मैच का ट्रम्प कार्ड यही बंदा रहने वाला है। रहमान राजपूत राजपूत उल्ला टी टेन के उनतालीस मैच में चार सौ अट्ठासी रन, उन्नीस का एवरेज है इसका। ये भी प्लेयर बहुत अच्छा है, ठीक है। उसके बाद आएंगे दोस्तों यहाँ से रजाकत अली टी टेन के छत्तीस मैच में दो सौ तीन रन, ग्यारह का एवरेज, छब्बीस विकेट है, पचास ओवर डाल के। ये आपको दो ओवर की बॉलिंग कराते हुए भी दिख जाएगा। ये दो ओवर खेलता है तो दो ओवर की बॉलिंग जरूर कराएगा। जिसन रजा आएंगे left hand bat right arm medium bowling कराते हैं। टी टेन के चौदह मैच में दो सौ छियासठ रन, चौबीस का एवरेज है इनका, प्लेयर अच्छे हैं। उसके बाद आएंगे मोहम्मद यासीन टी टेन के तेरह मैच में एक सौ पचपन रन, उन्नीस का एवरेज है, ठीक ठाक प्लेयर है, टीम में पिक कर सकते हो। शहबाज अहमद आएंगे right hand bat right arm fast bowling कराते हैं। टी टेन के बत्तीस मैच में एक सौ बत्तीस रन, उनतीस विकेट इसके नाम है, तिरपन ओवर डाल के। ये भी आपका पूरा पूरा दो ओवर करा करके देगा। तो याद रखिएगा दो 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 ओवर जो करा रहे हैं उनको टीम में ज़रूर ट्राई करना है। उसके बाद आएंगे मोहम्मद सिराज टी टेन के अट्ठाईस मैच में अट्ठारह रन, सत्ताईस विकेट, तिरपन ओवर डाल के, ठीक है। ये भी बंदा आपके लिए दो ओवर की बॉलिंग करा करके देगा। तो याद रखिएगा जो जो दो दो ओवर की बॉलिंग कराएंगे उनको ज़रूर टीम में पिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से कमरान रजा टी टेन के छब्बीस मैच में दो सौ चौरासी रन अट्ठारह का एवरेज है, इक्कीस विकेट इनके नाम है, बयालीस ओवर डाल के। तो ये भी आपके लिए दो ओवर करा करके देगा, ठीक है। अच्छी बॉलिंग कराता है, बैटिंग भी आए तो अच्छी बैटिंग कर लेता है। हसन अली आएंगे, right hand bat left arm fast bowling करते हैं। टी टेन के छः मैच में जीरो रन है, तीन विकेट है इसके नाम, बारह ओवर डाल के ये भी आपके लिए दो ओवर की बॉलिंग करा करके देगा। अगर ये आ, खेलता है तो ज़रूर इसको टीम में ट्राई करना, ठीक है। तो यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर मैं आप लोगों को बता देता हूँ दोस्तों। आदिल सरवार इंपॉर्टेंट रहेंगे, दिलवार हुसैन आपके लिए यहाँ पे इम्पोर्टेंट रहेंगे। फिर दोस्तों यहाँ से रजाकत अली और फिर नीचे से दोस्तों मैं प्रीफर करूँगा सीधा शहबाज अहमद, मोहम्मद सिराज और कमरान रजा और हसन अली को मैं अपनी टीम में लूँगा। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। आप यहाँ से बैटिंग से और किसी को लेना चाहें तो आपके लिए जो अच्छे ऑप्शन हैं, जिसन रजा अच्छे ऑप्शन है, इनको आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। और रहमान राजपूत उल्ला भी अच्छे ऑप्शन है, इनको भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो अगर एक्स्ट्रा बैट्समैन आपको चाहिए तो, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेते हैं कि स्टार्टिंग को ओवर कौन कराएगा। तो कमरान रजा, हसन अली, मोहम्मद सिराज आपको स्टार्टिंग में ओवर कराते दिख जाएंगे और डेथ में आपको मोहम्मद सिराज और कमरान रजा आपको बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। बाकी बेंच के जो प्लेयर हैं अगर खेलते हैं तो उनके रिकॉर्ड तो मैं टेलीग्राम में आपको दे ही दूंगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ से बात करते हैं बांग्लादेश के किंग्स के प्रोबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, जो ये दो मैच खेल के आ रही है, दोनों मैच इसने विन किया है। यहाँ से दोस्तों ओपन करेंगे ओम उमर अली शुभदीप देव के साथ। देख सकते हैं उमर अली का पिछले आ, मतलब लास्ट मैच में सात और इकसठ की इनिंग है। बैटिंग से बहुत अच्छा कर सकते हैं, बॉलिंग नहीं करा रहे हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट रहेंगे अगर ओपनिंग करते हैं तो। शुभदीप देव बैटिंग में पहले में पंद्रह फिर पाँच रन की इनिंग इनके बल्ले से आई है। अच्छे बैट्समैन हैं, अच्छा कर सकते हैं, अपनी टीम में ज़रूर ट्राई कर सकते हो, ठीक है ना। आ, फिर उसके बाद आएंगे नबीद रहमान, देख सकते हैं दो मैच इन्होंने जो लास्ट खेले हैं जिनमें पहले में आठ रन एक विकेट दो ओवर डाल के, दूसरे में चौंतीस रन जीरो विकेट दो ओवर डाल के। मतलब ये बंदा हर मैच में दो ओवर की बॉलिंग कराएगा और वन डाउन बैटिंग भी आएगा, तो इम्पोर्टेंट रहेगा। उसके बाद दोस्तों मोसिउर रहमान देख सकते हैं, इसने भी दो लास्ट मैच खेले हैं, दोनों मैचेस में एक एक विकेट रहे हैं दो ओवर डाल के। तो दो ओवर डाल रहा है तो ऐसे भी इम्पोर्टेंट है और टू डाउन बैटिंग करने आ रहा है तो और भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट बन जाता है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अनिमल हुसैन, दो मैच इसने खेला, दोनों में not bat रहा, इसको बॉलिंग भी नहीं मिल रही। बाकी ये बॉलिंग करा लेता है, बाकी इसको बॉलिंग नहीं दिया जा रहा है, पता नहीं ये बॉलिंग कराए तो देख लीजिएगा, कभी भी बॉलिंग करा सकता है ये, ठीक है। उसके बाद दोस्तों मोइनुल इस्लाम आएंगे, इसने भी दो, दोनों मैच में दो दो ओवर की बॉलिंग कराई है और पहले मैच में तीन विकेट और दूसरे में एक विकेट इसके नाम रहा है। अच्छा बॉलर है, अच्छी बॉलिंग कराता है।
उसके बाद दोस्तों आएंगे MD Rahul, right hand bat right arm medium bowling कराता है। ये भी दोनों मैच में दो दो ओवर की बॉलिंग कराया है और दोनों मैच में दो दो विकेट इसके नाम है, दो मैच में चार विकेट इसके नाम है जी, टीम में ज़रूर पिक करना। उसके बाद आएंगे Mohammad Abu Sayyed, right hand bat right arm slow bowling कराता है। दोनों मैच में इसने एक पहले में एक ओवर और दूसरे में दो ओवर, मतलब इसमें भी दो ओवर हो जाता लेकिन मैच ख़त्म हो गया, विकेट पूरी गिर गई थी अपोनेंट टीम की। तो ये भी दो ओवर पूरी कराते हुए दिखेगा आपको। और पहले मैच में दो विकेट, दूसरे में जीरो विकेट रहा था। बॉलिंग कराएगा तो इम्पोर्टेंट रहेगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों कबीर अल अबनुल देख सकते हैं, पहले मैच में खे, नहीं खेला था, दूसरे में खेला, not bat रहा। उसके बाद राजू मियाँ दोनों मैच खेले, दोनों में not bat रहा, तो इम्पोर्टेंट नहीं रहेगा। अबू फहाद पहले में एक रन, दूसरे में not bat रहा, इम्पोर्टेंट रही नहीं रहेगा। तो यहाँ से दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर मैं आप लोगों को बताता हूँ। उमर अली यहाँ से इम्पोर्टेंट रहेंगे। नबीर रहमान, आप चाहो तो शुभदीप देव को भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। मोशूर रहमान इंपॉर्टेंट रहेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ से मोइनुल इस्लाम, एमडी राहुल और एमडी अबू सैयद, और दोस्तों फिर यहीं से इतने ही प्लेयर हैं, छः सात प्लेयर, छः प्लेयर यहाँ से जो इम्पोर्टेंट है अभी के लिए। बाकी कोई दूसरा खेलता है तो आपको मैं बताऊंगा। दोस्तों यहाँ से स्टार्टिंग के ओवर आपको मुशीर रहमान और मोइनुल इस्लाम करते दिखेंगे और डेथ में आपको मोहम्मद अबू सैयद और मशहूर रहमान आपको करते हुए दिख जाएंगे। बाकी बेंच के जो प्लेयर हैं खेलते हैं तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। अगर खेले तो यही बंदा जो शफीकुल इस्लाम है वो इम्पोर्टेंट रहेगा, बाकी कोई इम्पोर्टेंट तो लग नहीं रहे हैं, ठीक है। बाकी खेलते हैं तो टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। तो ये तो हो गया दोस्तों एनालिसिस की बात। तो चलिए बात करते हैं एक डेमो टीम की। तो दोस्तों यहाँ विकेट कीपिंग सेक्शन से आपको दिखेंगे एस देव और मोहम्मद यासीन, जो कि मोहम्मद यासीन मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करने आते हैं। एस देव आपको ओपनिंग में दिखेंगे, तो यहाँ पे मैं एस देव को प्रीफर करूँगा क्योंकि ओपनिंग करेंगे। फिर दोस्तों बैटिंग सेक्शन से आपको उमर अली, उमर अली को मैं लूँगा अपनी टीम में, ये भी ओपनिंग लास्ट मैच में करा कर करा कराने आए थे। फिर दोस्तों यहाँ से जो प्लेयर हैं आपके लिए जो इम्पोर्टेंट प्लेयर रहेंगे, आ, सबसे पहले तो मैं यहाँ से लूँगा, यहाँ से आरुल्ला को लूँगा, क्योंकि देख सकते हो ये वन डाउन बैटिंग कराने आएंगे और इनका सिलेक्शन रेट भी बहुत कम है, तो इनको अपनी टीम में ज़रूर प्रीफर करूँगा। फिर दोस्तों मैं यहाँ से ऐसे कोई पिक तो दिख नहीं रहे हैं जिनको अपनी टीम में ज़रूर से ट्राई करना चाहिए, लेकिन फिर भी मैं यहाँ से लूँगा हमारे कहाँ गए अबू फहाद, अबू फहाद को मैं अपनी टीम में यहाँ पे लूँगा। फिर और यहाँ से कोई और प्लेयर तो दिख नहीं रहे हैं जो इम्पोर्टेंट रहे, तो बाकी मैं प्रीफर यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ। और बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में चले जाएँ तो मैं यहाँ पे आदिल सरवार को मैं अपनी टीम में लूँगा ज़रूर, आदिल सरवार को अपनी टीम में। और फिर दोस्तों यहाँ से आ, अपनी टीम में लूँगा मैं एम रहमान को, जो कि देखे थे आप ओपनिंग भी करा लेते हैं और दो ओवर की बॉलिंग आपको कराएंगे, तो इनको ज़रूर टीम में ट्राई करना है। फिर दोस्तों यहाँ से आप देख सकते हैं दिलवार हुसैन का जो सिलेक्शन रेट है बहुत कम है, जो कि हमारा ट्रम्प कार्ड रहेगा। दिलवार हुसैन का मैंने रिकॉर्ड आपको बता, तो दिलवार हुसैन का देख सकते हैं यहाँ पे दो मैच में पैंतालीस रन बाईस का एवरेज है, चार विकेट है, चार ओवर डाल के। तो यहाँ पे उनका रिकॉर्ड आप देख सकते हैं, तो इनको मिस मत करना, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। फिर दोस्तों यहाँ से मैं शहबाज अहमद के साथ जाऊँगा, जो कि आपको दो ओवर की बॉलिंग कराएंगे। चलिए बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन की। तो बॉलिंग सेक्शन से दोस्तों मुझे दो दो पिक जो हैं मोहम्मद इस्लाम इनको लेना ही है, और फिर दोस्तों यहाँ से नाविद रहमान को भी अपनी टीम में ज़रूर लूँगा मैं। फिर दोस्तों मोहम्मद सिराज को अपनी टीम में लूँगा। तो ये मेरा एक डेमो टीम है जो अभी के लिए है, बाकी फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों मैं अपनी कैप्टनसी यहाँ पे दूंगा एम रहमान को, और वाइस कैप्टनसी मैं अपनी टीम में अभी के लिए दूंगा मोहम्मद इस्लाम को। तो ये मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन रहेंगे। बाकी ये डेमो टीम है, फाइनल आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच दोस्तों।